चलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है पुष्कर और ये है Samsung Galaxy Watch 4 और आज की इस वीडियो में हम लोग Samsung Galaxy Watch 4 का एक detailed setup देखने वाले हैं। फिलहाल हम एक non Samsung Android phone use कर रहे हैं, तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि कौन-कौन सा ऐप्स प्लगइन का यूज़ करके आप अपने Samsung Galaxy Watch 4 को setup कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप Samsung Galaxy Watch 4 का setup सैमसंग फ़ोन पे किस तरीके से करना है वो देखना चाहते हैं तो कॉमेंट सेक्शन में बताइएगा। जो ऐप्स और प्लगइन का रिक्वायरमेंट होगा वो आपको दोनों ही Android Phone पर, चाहे वो सैमसंग का हो या फिर नॉन सैमसंग हो, सिमिलर ही होने वाला है। बट हो सकता है कि सैमसंग फोन में कुछ ऐप्स प्लगइन आपको प्री इंस्टॉल देखने के लिए मिला है और अदर Android Phone में वो सारा ऐप्स और प्लगइन जो है वो आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड एंड इंस्टॉल करना पड़े। और setup स्टार्ट करने से पहले हम आपको बता दें कि Samsung Galaxy Watch 4 का एक क्विक Unboxing आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। अगर आप देख लिए हैं तो काफी अच्छा बात है, नहीं देखे हैं तो लिंक जो है वो वीडियो डिस्क्रिप्शन में है। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं Samsung Galaxy Watch 4 की फिजिकल ओवरव्यू का, तो यहाँ पे हमको काफी प्रीमियम सा फील हुआ। कंप्लीट मेटल फ्रेम आपको देखने के लिए मिल जाता है, बट फिर भी जो है ना वॉच काफी लाइट वेट है। इधर आपको दो बटन मिल जाता है, एक ये आपका होम बटन है या पावर बटन है और दूसरा यहाँ पे एक बैक बटन आपको देखने के लिए मिल जाता है। बैक साइड में यहाँ पे आपको ऑप्टिकल हार्ट रेट सेंसर मिल जाता है, यहाँ पे एक प्रेशर वेंट है, इस साइड जो है ना आपको स्पीकर ग्रिल मिल जाता है और यहाँ पे काफी महीन सा है, शायद आपको कैमरा पे दिख भी नहीं रहा होगा, एक माइक्रोफोन होल यहाँ पे दिया गया है और आगे के साइड में यहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर सेंसर आपको देखने के लिए मिल जाता है। इसके अलावा अगर हम स्ट्रैप का बात करते हैं तो काफी सॉफ्ट, काफी प्रीमियम सा ये स्ट्रैप जो है वो फील हो रहा है और इस तरीके का आपको बकल देखने के लिए मिलता है। जब हम फोटो में या वीडियो में इस तरीके का बकल देखते थे ना तो हमको लगता था कि ये बहुत ही अनकंफर्टेबल होगा, बट रिस्ट पे आपको अनकंफर्टेबल या बहुत टाइट जैसा जो है ना फील नहीं होगा इसके डिजाइन और इसके इस तरीके के बकल के कारण। एंड Samsung Galaxy Watch 4 को आप कुछ इस तरीके से पहन सकते हैं, यहाँ तक तो आप अपने से कर लेंगे और उसके बाद जो है ना इस रिस्ट स्ट्रैप को आपको इस होल में जस्ट यहाँ पे प्रेस कर देना है और ये बहुत ही ईजिली जो है ना अंदर चले जाता है। और हम इसको जो है ना फुल टाइट पोजीशन पे पहने हैं एंड फिर भी ये जो है ना बहुत ही लाइट वेट और बहुत ही कंफर्टेबल टाइप का फील हो रहा है, because इसका जो डिजाइन है ना उसके कारण वॉच को फुल टाइट पहनने के बाद भी जो है ना इस साइड से एज वेल एज इस साइड से जो है ना एक गैप रहता है, जिसके कारण ये आपके रिस्ट पे टाइट या अनकंफर्टेबल फील नहीं होता है। तो Samsung Galaxy Watch 4 को setup करने के लिए सबसे पहले तो ये जो पावर बटन है इसको आपको प्रेस एंड होल्ड करके रखना है, अपने वॉच को टर्न ऑन कर लेना है। और Samsung Galaxy Watch 4 में भी आपको नॉक सिक्योरिटी देखने के लिए मिल जाता है। मेरे पास ये जो Samsung Galaxy Watch 4 है ये ब्लैक कलर में है, 44mm वाला वेरिएंट है, इसका 40 mm वाला वेरिएंट भी आता है। और मेरे पास ये जो वेरिएंट है ना ये वाईफाई वेरिएंट है, इसका आप LTE variant भी ले सकते हैं। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि welcome screen आ चुका है। इसके ऊपर अगर हम स्वाइप अप करते हैं तो यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है कि गैलेक्सी वेयरेबल ऐप जो है वो आपको अपने Android Phone में इंस्टॉल करना होगा। आप सैमसंग फोन यूज कर रहे हो या फिर कोई अदर Android Phone यूज कर रहे हो, आपको गैलेक्सी वेयरेबल ऐप जो है वो इंस्टॉल करना पड़ेगा। सो ये गैलेक्सी वेयरेबल ऐप है, 3.3 mm का। इसको हम फटाफट से इंस्टॉल कर लेते हैं। अगर आप सैमसंग फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ पे भी हो सकता है कि ये ऐप आपको प्री इंस्टॉल देखने के लिए मिल जाए या आप प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं। इसको यहाँ पे हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको स्टार्ट के ऊपर टैप करना है, फिर आपको लोकेशन एक्सेस जो है वो देना होगा। उसके बाद नियर बाई डिवाइसेस का परमिशन आपको अलाउ करना होगा, फिर मेक मैनेज फोन कॉल्स का परमिशन जो है वो अलाउ करना पड़ेगा। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Galaxy Watch 4 D five Y N जो है यहाँ पे डिटेक्ट हो गया है। ये सेम यहाँ पे भी मेरे स्क्रीन पे दिख रहा है वॉच के स्क्रीन पे, तो जस्ट इसके ऊपर हम टैप करेंगे एंड यहाँ पे एक कोड आपको देखने के लिए मिल जाएगा जो आपको वॉच पे भी देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप जो है ना कॉन्टैक्ट एंड कॉल हिस्ट्री का जो परमिशन है इसको एक्सेस दे दीजिएगा और उसके बाद यहाँ पे आप पेयर के ऊपर टैप कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे वॉच के ऊपर लिखा गया check your phone to complete setup. तो अब हम यहाँ पे वॉच को जो है ना थोड़ा देर के लिए साइड में रख देते हैं, फोन में देख लेते हैं क्या क्या चीज हमको करना होगा। तो ये कुछ परमिशन जो है वो रिक्वायर्ड है। जस्ट यहाँ पे आपको कंटिन्यू के ऊपर टैप करना है एंड नेक्स्ट स्टेप में आप ऑटोमेटिकली जो है ना प्ले स्टोर पे रीडायरेक्ट हो जाएंगे, जहां पे आपको गैलेक्सी वॉच 4 प्लगइन जो है वो इंस्टॉल करना पड़ेगा। अगर आप एक सैमसंग फोन यूज कर रहे हैं तो हो सकता है कि ये प्लगइन आपके फोन में ऑलरेडी प्री इंस्टॉल्ड हो। अगर नहीं है तो फिर आपको ये भी जो है प्ले स्टोर से इंस्टॉल करना पड़ेगा। 75 एमबी का ये प्लगइन है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्लगइन जो है वो इंस्टॉल हो गया है। अब वापस से जो है ना हम यहाँ पे वेयरेबल ऐप में आ जाते हैं एंड उसके बाद जो है ना आपको साइन इन करने का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। अगर आप साइन इन करते हैं तो आप कुछ Features जो है वो यूज कर पाएंगे, मतलब कि बैकअप एंड रीस्टोर का, सैमसंग हेल्थ का, बिक्सबी का, फाइंड माई वॉच का। तो यहाँ पे आप साइन इन के ऊपर टैप कर सकते हैं या फिर आप साइन इन को स्किप भी कर सकते हैं। हम रेकमेंड करेंगे कि आप साइन इन कर लीजिएगा। अगर आपके पास सैमसंग अकाउंट है ऑलरेडी तो आप अपना ईमेल एड्रेस और पासवर्ड डाल के साइन इन कर सकते हैं। अगर आपके पास सैमसंग अकाउंट नहीं है तो यहाँ पे आप साइन इन विद गूगल का भी यूज कर सकते हैं। आपके Android Phone में जिस भी गूगल अकाउंट से लॉग इन किया हुआ है आप उसी के थ्रू सैमसंग अकाउंट में भी लॉग इन कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आपको साइन इन विद गूगल के ऊपर टैप करना पड़ेगा। फिलहाल मेरे पास सैमसंग अकाउंट है तो हम उसके थ्रू लॉग इन कर लेते हैं। एक बार जब अपने सैमसंग अकाउंट में लॉग इन कर लेते हैं, चाहे फिर गूगल अकाउंट के थ्रू या फिर सैमसंग अकाउंट के थ्रू, फिर आपको यहाँ पे अग्री कर लेना है। अगर आपके पास ऑलरेडी कोई सैमसंग का फोन है जिसमें आप सेम सैमसंग अकाउंट यूज कर रहे हैं ना, तो आपको यहाँ पे टू स्टेप वेरिफिकेशन वाला एक पेज देखने के लिए मिल जाएगा, जिसमें आप अपने फोन के ऊपर एक कोड जो है वो सेंड कर सकते हैं। एंड उसके बाद हम यहाँ पे वेरीफाई के ऊपर टैप कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको कंटिन्यू के ऊपर टैप कर देना है। फिर यहाँ पे आपको दो चेक बॉक्स देखने के लिए मिलेगा। एक तो सैमसंग का एंड यूजर लाइसेंस एग्रीमेंट है जो ऑलरेडी यहाँ पे टिक किया हुआ है, और दूसरा है सेंड ऑफ डायग्नोस्टिक डाटा जो कि ऑप्शनल है, तो आपको इसको जो है ना टिक नहीं करना है। यहाँ पे आपको कंटिन्यू के ऊपर टैप करना है। फिर यहाँ पे आपको जो है ना अलाउ करना है परमिशंस, फोटो एंड मीडिया का परमिशन जो है वो अलाउ करना है। उसके बाद नोटिफिकेशन एक्सेस जो है वो आपको अपने सैमसंग गैलेक्सी वॉच 4 के लिए अलाउ करना है। फिर यहाँ पे आपको गूगल का कुछ टर्म्स ऑफ सर्विस देखने के लिए मिलेगा, इसको जस्ट आपको अग्री करना है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि गेटिंग योर वॉच रेडी वाला पेज आ गया है।
उसके बाद आप अपने Android Phone में जो गूगल अकाउंट यूज़ कर रहे हैं उसके थ्रू भी आपको साइन इन करने का ऑप्शन यहाँ पे शो करेगा। तो यहाँ पे जस्ट हम नेक्स्ट के ऊपर टैप कर देते हैं। उसके बाद आपके डिवाइस का जो भी lock screen, pin, pattern, password या आपका जो भी बायोमेट्रिक्स है वो जस्ट यहाँ पे आपको देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक पेज मिलता है जिसमें आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको अपने Samsung Galaxy Watch 4 में कौन कौन सा ऐप जो है वो प्री इंस्टॉल्ड चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इंस्टॉल्ड ऑन योर डिवाइस का एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है जिसमें हम स्पॉटीफाई को अनटिक कर देते हैं। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ रिकमेंडेड ऐप्स देखने के लिए मिलता है। तो अगर आप इनमें से किसी ऐप को इंस्टॉल करना चाहते हैं तो जस्ट उसके ऊपर आपको टिक कर देना है एंड यहाँ पे आप कंटिन्यू के ऊपर टैप कर देंगे। नेक्स्ट यहाँ पे अगर आप अपने गैलेक्सी वॉच 4 के डेटा का बैकअप लेना चाहते हैं तो यहाँ पे आप ऑटो बैकअप इनेबल रख सकते हैं। सैमसंग क्लाउड पे आपके Samsung Galaxy Watch 4 का जो डेटा है वो बैकअप उसका क्रिएट हो जाएगा। फिर यहाँ पे हम यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर टैप कर देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं फिनिशिंग अप। सो फ्रेंड्स यहाँ पे वॉच के ऊपर यू आर ऑल setup लिखा गया, फोन के ऊपर भी। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Samsung Galaxy Watch 4 जो है वो setup हो चुका है और यहाँ पे एक क्विक टूर जो है वो शो कर रहा है। तो जस्ट इसके ऊपर हम स्टार्ट करते हैं। सो इनिशियली setup करने के बाद आपको इस तरीके का वॉच फेस देखने के लिए मिल जाता है और यही वॉच फेस जो है ना यहाँ पे Samsung Galaxy Watch 4 के डब्बे पे भी बना हुआ है। तो यहाँ पे हम Samsung Galaxy Watch 4 के यूआई का आपको एक क्विक टूर दे देते हैं। जैसे ये वॉच फेस है, वॉच फेस के ऊपर अगर आप स्वाइप डाउन करते हैं तो यहाँ पे कंट्रोल सेंटर आपको देखने के लिए मिल जाता है। वॉच फेस के ऊपर अगर आप स्वाइप अप करते हैं तो यहाँ पे आपको कंप्लीट ऐप्स जो है वो देखने के लिए मिल जाएगा। और ये जो Samsung Galaxy Watch 4 है ये गूगल के वियर ओएस पे है, तो यहाँ पे आपको प्ले स्टोर भी मिल जाता है। तो आप अपने वॉच के लिए ऐप्स जो है वो इंस्टॉल कर सकते हैं। Samsung Galaxy Watch 4 में यहाँ पे आपको जो है ना वन पॉइंट फाइव जी बी का रैम मिलता है और सिक्सटीन जी बी का इंटरनल स्टोरेज स्पेस है। इसके अलावा वॉच फेस के ऊपर अगर हम स्वाइप राइट करते हैं तो यहाँ पे आप नोटिफिकेशन देख सकते हैं। नोटिफिकेशन के ऊपर टैप करके आप उस नोटिफिकेशन में जो भी ऑप्शंस है वो सारा कुछ देख पाएंगे। एंड उसके बाद स्वाइप राइट करके आप बैक जा सकते हैं। एंड अगर आप अपने वॉच फेस के ऊपर स्वाइप करते हैं ना तो यहाँ पे आपको कुछ क्विक टाइल्स देखने के लिए मिलता है या शॉर्टकट्स जो है वो देखने के लिए मिलता है, तो वो आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं हार्ट रेट के लिए, weather, sleep, body composition, workout mode, daily activity. इसके अलावा Samsung Galaxy Watch 4 में जो है ना सैमसंग 40 आवर्स का बैटरी लाइफ क्लेम करती है। अब एक्चुअल में कैसा बैटरी लाइफ मिलता है वो हम आपके साथ अपकमिंग वीडियोस में शेयर करेंगे। और अगर आप एक आईफोन यूजर हैं तो हम आपको रेकमेंड करेंगे कि आप Samsung Galaxy Watch 4 को कंसिडर मत कीजिएगा। अगर आप कोई भी Android Phone यूज कर रहे हैं, चाहे वो सैमसंग का हो या फिर नॉन सैमसंग हो, तो आप Samsung Galaxy Watch 4 जो है वो डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हैं। इसके सारे Features को आप इजीली यूज कर पाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे सैमसंग वेयरेबल ऐप में क्या क्या ऑप्शन मिलता है वो आप देख सकते हैं। Samsung Galaxy Watch 4 यहाँ पे शो कर रहा है, उसका बैटरी परसेंटेज आप देख सकते हैं। थ्री लाइंस के ऊपर अगर आप टैप करेंगे तो आपका जो भी कनेक्टेड डिवाइस है वो यहाँ पे शो कर रहा है। ऐड डिवाइस के ऊपर टैप करके आप कोई नया डिवाइस ऐड करना चाहते हैं तो वो आप कर सकते हैं। वॉच फेस का आपको यहाँ पे डायरेक्ट ऑप्शन मिल जाता है। आप देख सकते हैं कि काफी सारा वॉच फेसेस यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है। उस वॉच फेस में कस्टमाइजेशन का ऑप्शन भी आपको काफी सारा देखने के लिए मिल जाता है। जैसे कि फिलहाल आप देख सकते हैं कि ये वाला वॉच फेस जो है वो बाय डिफॉल्ट अप्लाइड है। यहाँ पे अगर हम कस्टमाइज के ऊपर टैप करते हैं ना तो अलग अलग आपको इसमें कलर ऑप्शन मिल जाता है। कलर्स के ऊपर टैप करेंगे तो आपको ये जो बैकग्राउंड कलर है ये भी अलग अलग कलर देखने के लिए मिल जाएगा और आप इसको सेव कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे कॉम्प्लिकेशन का एक ऑप्शन मिलता है। तो जैसे इस वॉच फेस के ऊपर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको जो है ना वर्कआउट मोड में रनिंग का ऑप्शन मिलता है। डायरेक्टली आप वन टैप में यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं। और इसके जगह आप कोई और वर्कआउट मोड असाइन करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ से असाइन करके उसको सेव कर सकते हैं। इसके अलावा कोई भी वॉच फेस अगर आपको अप्लाई करना है ना तो बहुत ही क्विकली अप्लाई हो जाता है। जैसे किसी भी वॉच फेस के ऊपर अगर हम यहाँ पे जस्ट टैप करेंगे ना, टैप करते ही विद इन फ्यू सेकंड्स वो वॉच फेस जो है वो आपके वॉच पे अप्लाई हो जाता है। जस्ट यहाँ पे हम टैप किए एंड विद इन फ्यू सेकंड वो आपको आपके वॉच पे देखने के लिए मिल जाएगा। अगर आपको अपने Samsung Galaxy Watch 4 के ऊपर कोई Custom watch face अप्लाई करना है तो यहाँ पे आपको नीचे आना है, यहाँ पे आपको माई फोटो प्लस करके एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, इसके ऊपर आपको टैप करना है एंड उसके बाद यहाँ पे आपको कस्टमाइज के ऑप्शन के ऊपर जाना है। तो यहाँ पे प्री मेड कुछ ऑप्शन है जो आप देख सकते हैं। बैकग्राउंड के ऊपर अगर आप टैप करेंगे तो कैमरा के थ्रू आप फोटो कैप्चर कर सकते हैं, या फिर गैलरी के ऊपर टैप करके आप अपने गैलरी का कोई भी image as a watch face use कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम अपने गैलरी में से एक इमेज जो है वो सेलेक्ट कर लिए, यहाँ पे हम डन के ऊपर टैप कर दिए। अब यहाँ पे हम चाहें तो इसको थोड़ा सा जूम करके अपने वॉच के अकॉर्डिंग यहाँ पे सेट कर लेंगे। एंड उसके बाद जो है ना आपको यहाँ पे भी बहुत सारा ऑप्शन मिल जाता है, जैसे ब्राइटनेस जो है वो आप चेंज कर सकते हैं, इसके अलावा एक्सपोजर का, कॉन्ट्रास्ट का, हाईलाइट का एंड शेडोज का आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है। सब कुछ सेट करने के बाद डन के ऊपर आपको टैप कर देना है एंड आप देख सकते हैं यहाँ पे वॉच फेस का प्रीव्यू। इसके बाद आपको क्लॉक टाइप का ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें आप अलग-अलग तरीके का क्लॉक टाइप जो भी आपको सेट करना हो वो आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको क्लॉक कलर का ऑप्शन मिल जाता है। सो यहाँ पे कॉम्प्लिकेशन वन में जो है ना कुछ बेसिक Features जो है ना वो आप अपने वॉच फेस पे देख सकते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फिलहाल यहाँ पे मीडिया कंट्रोलर जो है वो शो करेगा। अगर हम यहाँ पे कैलेंडर सेलेक्ट कर लेते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पे जो है ना कैलेंडर से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पे शो करेगा। नेक्स्ट यहाँ पे आपको कॉम्प्लिकेशन टू का ऑप्शन मिलता है। फिर इसी तरीके से आपको कॉम्प्लिकेशन थ्री मिल जाता है। तो कॉम्प्लिकेशन थ्री में आप कुछ बेसिक Features जो है वो इस कॉर्नर में दिखा सकते हैं। फिर कॉम्प्लिकेशन फोर मिल जाता है जो आप इस कॉर्नर में दिखा सकते हैं, और कॉम्प्लिकेशन में जो भी कलर है वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। सारा कुछ करने के बाद जब आप यहाँ पे सेव कर देंगे तो आपका वॉच फेस जो है वो आपके वॉच पे क्विकली अप्लाई हो जाता है, बहुत ही क्विकली अप्लाई हो जाता है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का Custom watch Face जो है वो गैलेक्सी वॉच 4 पे अप्लाई हो गया। एंड इस तरीके का कुछ बेसिक Features वाला डेटा जो है ना वो भी आप ऐड कर सकते हैं, कैसे वो हम आपको ऑलरेडी बता ही चुके हैं। बट अगर आप कुछ वॉच फेस डाउनलोड करना चाहते हैं ना तो यहाँ पे आपको नीचे गेट मोर वॉच फेसेस का भी ऑप्शन मिलता है। प्ले स्टोर से आप जो है ना कुछ वॉच फेसेस डाउनलोड कर सकते हैं अपने Samsung Galaxy Watch 4 के लिए। नेक्स्ट यहाँ पे आपको ऐप स्क्रीन का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, और ऐप स्क्रीन में भी आप यहाँ पे कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। जैसे अगर आपको प्ले स्टोर को इस जगह से उठा के इस जगह पे लाना है तो आप ये चीज चेंज कर सकते हैं। जैसे आप अपने Android Phone में ऐप्स को आगे पीछे ऊपर नीचे कर पाते हैं वो सारा कुछ आप यहाँ पे कर सकते हैं। और किस तरीके का ये ऐप ड्रॉअर है वो हम आपको ऑलरेडी दिखा ही चुके हैं। वॉच फेस के ऊपर जब आप स्वाइप अप करते हैं ना तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से आप कस्टमाइज कर सकते हैं। अभी ये चेंज इसलिए नहीं हुआ है बिकॉज हम यहाँ पे सेव के ऊपर टैप नहीं किए। जैसे हम यहाँ पे सेव के ऊपर टैप करेंगे आप देखेंगे कि पोजीशन जो है वो स्विच हो गया। नेक्स्ट यहाँ पे आपको टाइल्स का ऑप्शन मिलता है, और टाइल्स जो है आप अपने Samsung Galaxy Watch 4 के watch face पे जब आप स्वाइप करते हैं ना तो ये सारा टाइल्स है और इन टाइल्स को आप यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हैं। कोई टाइल्स अगर आपको ऐड करना है तो यहाँ पे आप प्लस के आइकन पे टैप करके उसको ऐड कर सकते हैं अपने टाइल्स लिस्ट में। और किसी टाइल्स को अगर आपको रिमूव करना है ना तो यहाँ से आप इसको टैप करके रिमूव भी कर सकते हैं। मैक्सिमम आप एट टाइल्स ही यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आपको क्विक पैनल का सेटिंग मिल जाता है और क्विक पैनल भी आपके वॉच 4 में वॉच फेस के ऊपर जब आप स्वाइप डाउन करते हैं तो यहाँ पे आपको इस तरीके का क्विक पैनल मिलता है। इस क्विक पैनल में जो भी बटन्स आपको देखने के लिए मिल रहा है, स्विचेस देखने के लिए मिल रहा है, इसको अगर आपको कस्टमाइज करना है तो वो सारा कुछ आप यहाँ से कर सकते हैं। किसी भी बटन्स को या स्विचेस को यहाँ से रिमूव करना है, कुछ नया बटन्स अगर आपको यहाँ पे क्विक पैनल में ऐड करना है तो वो आप यहाँ पे जस्ट टैप करेंगे और वो सारा ऐड हो जाएगा। ऐड करने के बाद अगर आप सेव कर देते हैं तो वो सारा जो स्विचेस है ना वो अब आपको कंट्रोल सेंटर में यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। एनएफसी का स्विच ऐड हो गया। तो इस तरीके से आप अपना जो क्विक पैनल है उसको कस्टमाइज कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आपको वॉच सेटिंग देखने के लिए मिल जाता है और यहाँ पे कंप्लीट जैसे फोन में सेटिंग मिलता है ना वैसा सेटिंग यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। सारा सेटिंग अगर हम आपको बताने लगेंगे तो वीडियो जो है वो काफी लंबा हो जाएगा। ऑलरेडी वीडियो काफी लंबा हो चुका है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको नोटिफिकेशन से रिलेटेड सेटिंग मिलता है। नोटिफिकेशंस को ऑन करना है, ऑफ करना है, कुछ कस्टमाइजेशन करना है तो वो सब आप कर सकते हैं। साउंड एंड वाइब्रेशन से रिलेटेड यहाँ पे आपको सेटिंग मिल जाता है। अलग अलग रिंग टोन, जो रिंग टोन का वॉल्यूम है, इसके अलावा नोटिफिकेशन वाइब्रेशन, सारा कुछ आपको यहाँ पे ऑप्शंस जो है वो देखने के लिए मिल जाएगा। सिस्टम वाइब्रेशन मतलब जो हैप्टिक फीडबैक है उसको भी अगर आप यहाँ से चाहें तो ऑन ऑफ कर सकते हैं। साइलेंट मोड में जाना है वो सब कर सकते हैं। डिस्प्ले का अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर मिल जाता है। ऑटो ब्राइटनेस यहाँ से आप इनेबल डिसेबल कर सकते हैं, ब्राइटनेस को आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा रेज टू वेक का फीचर जो है वो आप यहाँ से इनेबल कर सकते हैं। टच स्क्रीन टू वेक जो है वो फिलहाल डिसेबल है। अब जैसे यहाँ पे अगर हम इसको इनेबल कर दिए, अब अगर हम अपने वॉच के ऊपर टैप करते हैं तो इस तरीके से हम स्क्रीन को वेक कर पाएंगे। तो ये सारा Features आपको यहाँ पे मिल जाता है। इसके अलावा अगर अपने गैलेक्सी वॉच 4 से मीडिया कंट्रोल्स यूज करना चाहते हैं तो ये ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। स्क्रीन टाइम आउट जो है वो टाइम आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे शो लास्ट ऐप का है, टच सेंसिटिविटी अगर आपको इंक्रीज करना है, जैसे गैलेक्सी वॉच 4 के ऊपर अगर आप कोई टेम्पर्ड ग्लास अप्लाई करते हैं, कोई केस कवर अप्लाई करते हैं और उसके बाद टच सेंसिटिविटी आपको थोड़ा सा वीक फील होता है तो उसको आप यहाँ से इंक्रीज कर सकते हैं। किसी सेटिंग से रिलेटेड अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन होता है तो वो आप कॉमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कुछ बेसिक इंपॉर्टेंट Features जो है वो हम आपके साथ क्विकली शेयर कर देते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम एडवांस फीचर में जाते हैं तो यहाँ पे एसओएस इमरजेंसी का ऑप्शन मिलता है। इमरजेंसी में किसको मैसेज भेजना है, किसको कॉल करना है, वो सारा ऑप्शन आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। होम की से इमरजेंसी इनेबल कर सकते हैं। हार्ड फॉल डिटेक्शन जो है वो आप यहाँ से इनेबल कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको होम बटन के लिए कुछ कंट्रोल्स देखने के लिए मिल जाता है, जैसे कि होम बटन के ऊपर अगर आप डबल प्रेस करेंगे तो किसी ऐप को आप इंस्टेंटली ओपन करना चाहते हैं तो वो आप कर सकते हैं। प्रेस एंड होल्ड करके अगर आप चाहें तो बिक्सबी को बेक कर सकते हैं या फिर पावर ऑफ मेन्यू अगर आप चाहते हैं तो वो आप यहाँ से इनेबल रख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको कुछ gestures Features जो है वो गैलेक्सी वॉच 4 के लिए देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पे हम क्विकली आपको सेटिंग का जस्ट एक ओवरव्यू दे रहे हैं। जो भी इंपॉर्टेंट सेटिंग्स होगा सैमसंग गैलेक्सी वॉच 4 से रिलेटेड वो हम एक डेडिकेटेड वीडियो में कवर कर देंगे। फिर बैटरी से रिलेटेड यहाँ पे आपको सेटिंग देखने के लिए मिल जाता है, जिस तरीके से आपके फोन में रहता है। पावर सेविंग का ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा है and since last full charge जो भी यूसेज रहा है वो सारा कुछ आप यहाँ पे देख सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको ऐप सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है, तो अलग अलग ऐप्स है और उसका अलग अलग सेटिंग है, जस्ट उसके ऊपर आपको टैप करना है और उस ऐप से रिलेटेड जो भी यहाँ पे आपको सेटिंग्स है वो आप यहाँ पे एक्सेस कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आपको मैनेज कंटेंट का सेटिंग मिलता है और यहाँ से जो है ना कोई भी म्यूजिक या गैलरी में से कोई भी इमेज जो है वो आप अपने वॉच में ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आपको जनरल सेटिंग में जो है ना कीबोर्ड से रिलेटेड कुछ सेटिंग देखने के लिए मिल जाता है, टेक्स्ट टू स्पीच का कुछ सेटिंग्स जो है वो देखने के लिए मिल जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे आपको ओरिएंटेशन का ऑप्शन मिल जाता है जहाँ पे आप सेट कर सकते हैं कि आप अपने वॉच को किस रिस्ट में पहनते हैं, तो वो सब ऑप्शन यहाँ से आप सेट कर सकते हैं। अगर आपको अपने Samsung Galaxy Watch 4 को रीसेट करना होगा ना तो भी आपको जनरल सेटिंग में ही जाना होगा। यहाँ पे आपको रीसेट का ऑप्शन मिलता है तो यहाँ से आप टैप करके इसको रीसेट कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे वॉच सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर टैप करके अगर आपके गैलेक्सी वॉच 4 के लिए या गैलेक्सी वॉच 5 के लिए कोई भी सॉफ्टवेयर अपडेट आता है तो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Samsung Galaxy Watch 4 के लिए एक अपडेट आया हुआ था, तो उसको हम फटाफट से यहाँ पे इंस्टॉल कर लेते हैं। एंड इस अपडेट के चेंज लॉग में काफी सारा फीचर जो है यहाँ पे मेंशन किया गया है। 900.29 MB का ये अपडेट है और जब तक ये अपडेट डाउनलोड हो रहा है ना तब तक यहाँ पे हम चलते हैं वॉच के ऐप ड्रॉर में। किसी भी ऐप को अगर आपको रीऑर्डर करना है ना तो जस्ट उसके ऊपर आपको टैप एंड होल्ड करना है एंड आप उसको ड्रैग करके जो है ना उसके पोजीशन को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे अगर हम सबसे पहले चलें वॉच के सेटिंग में तो यहाँ पे आपको कनेक्शन से रिलेटेड जो है वो सेटिंग देखने के लिए मिल जाता है, जहाँ पे आप Bluetooth, WiFi, NFC on off कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको डिस्कनेक्शन अलर्ट देखने के लिए मिलता है, फ्लाइट मोड का सेटिंग देखने के लिए मिलता है। किसी भी सेटिंग से रिलेटेड, चाहे वो गैलेक्सी वियरेबल ऐप के सेटिंग में हो या फिर फोन के सेटिंग में, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन से रिलेटेड जो है ना वो सेटिंग्स देखने के लिए मिल जाता है। फिर यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का सेटिंग देखने के लिए मिल जाता है। तो ये सब सेटिंग्स जो है ना वो आप अपने Android Phone में गैलेक्सी वियरेबल ऐप पे भी मैनेज कर सकते हैं या फिर वॉच पे भी। फिर यहाँ पे आपको डिस्प्ले सेटिंग मिल जाता है और ये सारा सेटिंग्स जो है गैलेक्सी वियरेबल ऐप में ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं। फिर यहाँ पे आपको सैमसंग हेल्थ का ऑप्शन मिलता है। जैसे कि गैलेक्सी वियरेबल ऐप जो था वो जस्ट कनेक्ट एंड पेयर करने के लिए था, सेटिंग्स को मैनेज करने के लिए, features को यूज करने के लिए था। बट इसके अलावा आपको एक सैमसंग हेल्थ ऐप जो है ना वो भी प्ले स्टोर से इंस्टॉल करना पड़ेगा अगर आप अपने गैलेक्सी वॉच 4 का जो भी एक्टिविटी रिलेटेड डेटा है वो डिटेल में देखना चाहते हैं तो। फिर यहाँ पे आपको बैटरी से रिलेटेड जो है वो सेटिंग्स देखने के लिए मिल जाता है, जहाँ पे battery percentage, power saving mode अगर आप इनेबल करना चाहें तो वो आप कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आपको एक्सेसिबिलिटी, फिर security, privacy, location, account and backup, Google setting, software update आप यहाँ से भी चेकआउट कर सकते हैं। टिप्स जो है आपके वॉच के लिए वो देख सकते हैं। सीधे हम अबाउट वॉच में जाते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं वॉच से रिलेटेड सारा इन्फॉर्मेशन। स्टोरेज में अगर हम जाते हैं तो बाय डिफॉल्ट जो है ना सिक्सटीन जीबी में से आपको eight point six three GB जो है वो ऑक्यूपाइड रहता है। सो यहाँ पे आपको out of the box seven GB plus जो है ना स्टोरेज स्पेस फ्री मिल जाएगा आउट ऑफ सिक्सटीन जीबी। और फिलहाल जो ये मेरा Samsung Galaxy Watch 4 है ये वन you आई फोर पॉइंट जीरो पे रन कर रहा है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं सिस्टम वर्जन जो है वो एंड्रॉइड इलेवन है, जो वियर ओ एस का वर्जन है वो थ्री पॉइंट टू है। एंड यहाँ पे जो एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच है वो फिलहाल फर्स्ट ऑफ मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी टू का है। एक बार जब ये सॉफ्टवेयर अपडेट इंस्टॉल हो जाता है उसके बाद हो सकता है कि जो सिक्योरिटी अपडेट है वो भी अपडेट हो जाएगा। कि मेरा जो गैलेक्सी वॉच 4 है उसका सॉफ्टवेयर अपडेट हो चुका है। एंड यहाँ पे अगर हम अबाउट वॉच में सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में जाते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो वन you I watch version है वो 4.5 हो गया है, जो कि अपडेट से पहले 4.0 था। जो सिस्टम वर्जन है वो 11 है, जो वियर ओएस का वर्जन है वो 3.5 है। इसके अलावा जो सिक्योरिटी पैच है वो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि फर्स्ट ऑफ अगस्त 2022 का है। एंड स्टोरेज स्पेस भी जो है वो अपडेट के बाद पहले के कंपैरिजन में थोड़ा कम ऑक्यूपाइड हो गया है। ऊपर में आपको इस तरीके का आइकन दिख रहा है, ये डिनोट कर रहा है कि जो आपका गैलेक्सी Watch 4 है वो आपके फ़ोन से कनेक्टेड नहीं है। तो यहाँ पे जस्ट हम अपने गैलेक्सी वियरेबल ऐप में कनेक्ट के ऊपर टैप करते हैं एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कनेक्ट हो चुका है। इसके अलावा Samsung Galaxy Watch 4 में जो है ना आपको एक सैमसंग हेल्थ ऐप मिलता है और यहाँ पे आप अपना एक्टिविटी से रिलेटेड डेटा और भी हेल्थ से रिलेटेड काफ़ी सारा डेटा जो है वो आप यहाँ पे अपना ट्रैक कर सकते हैं। और ये जो आपका एक्टिविटी से रिलेटेड डेटा है ये आप अगर अपने Android Phone में या सैमसंग फ़ोन में देखना चाहते हैं तो आप एंड्रॉयड प्ले स्टोर से जो है ना सैमसंग हेल्थ ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। सो, फिलहाल जो मेरा Samsung Galaxy Watch 4 है वो मेरे Android Phone से कनेक्टेड है और यहाँ पे हम सैमसंग हेल्थ ऐप को अगर ओपन करते हैं तो यहाँ पे भी हमको साइन इन करना पड़ेगा सैमसंग अकाउंट के थ्रू। यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शनल चेकबॉक्स देखने के लिए मिलेगा, तो आपको इनको टिक करने का जरूरत नहीं है, जस्ट आपको नेक्स्ट पे टैप करना है। इसको भी आपको कुछ परमिशन जो है वो देना पड़ेगा, फोन कॉल्स का, फिजिकल एक्टिविटी का। एंड यहाँ पे हेल्थ से रिलेटेड जो भी डेटा आपका वॉच ट्रैक करता है वो सारा कुछ आप यहाँ पे देख पाएंगे। और ये जो सैमसंग हेल्थ ऐप है ये ऑप्शनल है, अगर आप ये सारा एक्टिविटी रिलेटेड डेटा जो है वो अपने फ़ोन पे देखना चाहते हैं तो आपको सैमसंग हेल्थ ऐप इंस्टॉल करना पड़ेगा। अदरवाइज आप सिर्फ सैमसंग वियरेबल ऐप का यूज़ करके भी जो है ना अपने गैलेक्सी Watch 4 को अपने फ़ोन से कनेक्टेड रख सकते हैं। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फिलहाल जो है ना मेरा फ़ोन जो है वो थोड़ा ज़्यादा गर्म हो गया था कंटिन्यूस यूज़ करते हुए, तो यहाँ पे जो है ना वो इस तरीके से शो कर रहा था, मतलब ब्लैक स्क्रीन शो करने लगता है, एयरप्लेन मोड में चला जाता है, मेरे फ़ोन से वो डिस्कनेक्ट हो जाता है। इसके अलावा Samsung Galaxy Watch 4 के ऐप ड्रॉअर में आपको अलग अलग Features के लिए अलग अलग ऐप देखने के लिए मिल जाता है। जैसे फाइंड माई फ़ोन के लिए यहाँ पे ऐप है, जस्ट इसके ऊपर आपको टैप करना है, स्टार्ट के ऊपर टैप करना है एंड आप अपने फ़ोन पे कुछ इस तरीके से रिंग जो है वो प्ले कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपको डायलर मिल जाता है, जस्ट इसके ऊपर आपको टैप करना है एंड आप अपना कंप्लीट कॉल हिस्ट्री जो है वो देख सकते हैं। कॉन्टैक्ट्स के ऊपर टैप करके आपके फ़ोन का जो कंप्लीट कॉन्टैक्ट लिस्ट है वो आप यहाँ पे एक्सेस कर सकते हैं। डायरेक्टली यहाँ से अगर आपको कॉल कनेक्ट करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। डायलर में आपको यहाँ पे कीपैड का ऑप्शन मिल जाता है, किसी भी नंबर को अगर आपको कॉल कनेक्ट करना है जस्ट यहाँ से आप अपने वॉच से डायरेक्टली जो है वो कॉल कनेक्ट कर सकते हैं। एंड आप अपने गैलेक्सी Watch 4 से कॉल रिसीव कर सकते हैं, कॉल को आंसर कर सकते हैं, कॉल कट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको स्पीकर वॉल्यूम जो है उसको आपको चेंज करने का ऑप्शन मिल जाता है। फिर यहाँ पे आप चाहें तो म्यूट कर सकते हैं। एंड यहाँ पे आपको जो है ना स्विच टू फ़ोन का ऑप्शन मिलता है, कीपैड का ऑप्शन मिलता है। स्विच टू फ़ोन के ऊपर अगर आप टैप करेंगे तो अब आप अपने फ़ोन से इसको आंसर कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको ऑप्शंस मिल जाता है। इसके अलावा आप अपने Galaxy Watch 4 में जो है ना कैलकुलेटर जैसा ऐप यूज़ कर सकते हैं, रिमाइंडर सेट करना है, म्यूज़िक ऐप मिल जाता है, गैलरी मिल जाता है। तो अगर आप अपने फ़ोन के गैलरी को सिंक कर देते हैं तो आप अपने फ़ोन के गैलरी का जो भी फोटो इमेजेस है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। और किस तरीके से इमेज ऐड करना है या म्यूजिक ऐड करना है वो हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम कंट्रोल सेंटर में देखें तो यहाँ पे भी आपको काफ़ी सारा स्विचेस जो है वो देखने के लिए मिल जाता है अलग अलग फंक्शंस के लिए, जैसे बेड टाइम मोड है, फिर पावर ऑफ मेन्यू है जहाँ से आप टच सेंसिटिविटी जो है वो इंक्रीज कर सकते हैं। इसके अलावा सेटिंग में जा सकते हैं, डी एन डी इनेबल कर सकते हैं, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले जो है वो इनेबल कर सकते हैं, रिंगटोन को अगर आपको साइलेंट करना है, म्यूट करना है, वाइब्रेशन में रखना है वो आप कर सकते हैं। टॉर्च का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है, हम स्क्रीन के ऊपर टैप करेंगे और अलग अलग ब्राइटनेस लेवल का टॉर्च जो है वो आप यूज कर सकते हैं। इसके अलावा डिस्प्ले ब्राइटनेस जो है वो आप इस तरीके के डायल से चेंज कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको पावर सेविंग मोड जो है वो आप यहाँ से इनेबल कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको एक थिएटर मोड मिल जाता है, वाईफाई ऑन ऑफ कर सकते हैं, एयरप्लेन मोड देखने के लिए मिल जाता है और भी बहुत सारा ऑप्शन है, एन एफ सी का ऑप्शन है, वायरलेस पेमेंट आप अपने गैलेक्सी वॉच 4 से कर सकते हैं। तो जो भी इंपॉर्टेंट Features होगा कुछ टाइम यूज करने के बाद सारा कुछ हम आपके साथ शेयर करेंगे। सो इनिशियली जो भी Features हमको नोटिस हुआ वो सारा कुछ हम आपके साथ शेयर किए, किस तरीके से आप Custom watch face अप्लाई कर सकते हैं वो सब कुछ हम आपको बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को SUBSCRIBE कर सकते हैं। और ये जो Samsung Galaxy Watch 4 है ना, ये एक प्रॉपर smart watch है। अभी तक आप जितने भी स्मार्ट वॉचेस का वीडियो मेरे चैनल पे देखे हैं ना, वो सब एक स्मार्ट बैंड होता है जो कि smart watch के शक्ल में होता है। Samsung Galaxy Watch 4 से जो है ना आप अपना बॉडी कॉम्पोजिशन मेजर कर सकते हैं। तो यहाँ पे जस्ट हम मेजर के ऊपर टैप करते हैं और उसके बाद अपना जेंडर जो है वो हमको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। हाइट सेट करने के बाद आपको अपना वेट जो है वो सेट करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको how to मेजर के ऊपर टैप करना है। उसके बाद आपको अपने वॉच को अपने रिस्ट पे पहनना है, थोड़ा सा रिस्ट बोन से पीछे आपको ये पहनना है। एंड उसके बाद हम यहाँ पे ओके के ऊपर टैप करेंगे एंड हम अपना दोनों फिंगर जो है यहाँ पे इस तरीके से रखेंगे। एंड अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो बॉडी कॉम्पोजिशन है वो मेज़र हो रहा है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो भी मेरा स्केलेटल मसल है, फैट मास है, बॉडी फैट है, बीएमआई है, बॉडी वाटर, ये सारा डिटेल्स हम यहाँ पे देख सकते हैं। और ये जो बॉडी कॉम्पोजिशन का डेटा है ना, ये सैमसंग हेल्थ ऐप में भी इंस्टेंटली यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सिंक हो गया है। तो यहाँ पे ये सारा डेटा आप अपने फ़ोन पे भी देख सकते हैं। और एक बार जब आप बॉडी कॉम्पोजिशन मेजर कर लेंगे ना, तो यहाँ पे आपको टाइल्स में जो है ना आपका बॉडी फैट, स्केलेटल मसल जो है वो देखने के लिए मिल जाएगा। हार्ट रेट अगर आपको मेजर करना है तो यहाँ पे आप मेजर के ऊपर टैप करके अपने Samsung Galaxy Watch 4 में हार्ट रेट मेजर कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट यहाँ पे स्ट्रेस जो है वो आप मेज़र कर सकते हैं। सो इस तरीके से आप गैलेक्सी वॉच 4 से जो है ना स्ट्रेस मेजर कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम मैसेज ऐप में जाते हैं ना, तो आप अपने फ़ोन का कंप्लीट मैसेज जो है वो यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आपको मैसेज को रिप्लाई करना है तो यहाँ पे आपको रिप्लाई करने के लिए कीबोर्ड का ऑप्शन मिल जाता है, वॉइस के थ्रू जो है वो आप रिप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा कॉल और यहाँ पे डिलीट करने का ऑप्शन मिल जाता है। इसके अलावा अपने वॉच से भी डायरेक्टली मैसेज भेजना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। स्टार्ट चैट के ऊपर टैप करना है, कॉन्टैक्ट के ऊपर टैप करके आप अपने फ़ोन का जो भी कॉन्टैक्ट लिस्ट है उसमें से किसी भी कॉन्टैक्ट को या फिर कीपैड के ऊपर टैप करके किसी भी स्पेसिफिक नंबर पे आप मैसेज जो है अपने वॉच से डायरेक्टली भेज सकते हैं। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे फोन पे एक कॉल आ रहा है और कुछ इस तरीके से वो वॉच पे शो कर रहा है। और यहाँ से हम कॉल को आंसर कर सकते हैं, कॉल को कट कर सकते हैं। इसके अलावा सेंड मैसेज करके हम इसको रिजेक्ट कर सकते हैं।
सो यहाँ पे जब हम कॉल को आंसर करते हैं तो ये कुछ ऑप्शंस यहाँ पे हमको मिलता है। म्यूट करने का ऑप्शन मिल जाता है। फिर अगर हम फ़ोन पे स्विच करना चाहते हैं तो फ़ोन पे स्विच करने का ऑप्शन है। फिर कीपैड का ऑप्शन यहाँ पे आपको मिलता है। स्पीकर वॉल्यूम अगर आपको कम करना है या बढ़ाना है तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं अपने वॉच का, और यहाँ से आप कॉल को कट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप प्रॉपरली जो है ना Samsung Galaxy Watch 4 से कॉल को आंसर कर सकते हैं। इसके अलावा Galaxy Watch 4 में जो है ना आपको कॉल से रिलेटेड दो जेस्चर मिलता है। जैसे अगर आप यहाँ पे वॉच सेटिंग में जाते हैं एडवांस फीचर में, यहाँ पे आप आंसर कॉल करने के लिए भी जेस्चर का यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे जस्ट हम इसको इनेबल कर देते हैं, और डिसमिस करने के लिए भी जो है ना आप इस जेस्चर का यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम इसको इनेबल कर देते हैं। और ये जो gestures है ये आप अपने Galaxy Watch 4 के सेटिंग में जाके भी इनेबल कर सकते हैं। जस्ट यहाँ पे आपको सेटिंग में जाना है, सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे भी आपको एडवांस फीचर में जाना पड़ेगा, और यहाँ पे अगर आप नीचे जाते हैं ना तो यहाँ पे भी आपको आंसर कॉल और डिसमिस अलर्ट एंड कॉल का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो आप चाहें तो वॉच के सेटिंग में भी इसको इनेबल कर सकते हैं। एक बार जब आप कॉलिंग gestures इनेबल कर लेते हैं तो ऊपर नीचे आप शेक करके जो है ना कॉल रिसीव कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉल रिसीव हो गया। इसके अलावा कॉल या अलर्ट को अगर आपको डिसमिस करना है तो उसके लिए आप इस तरीके से दो बार शेक करके अपने कॉल को कट कर सकते हैं। फिलहाल जो ये Samsung Galaxy Watch 4 है 11,000 रुपीज़ के अराउंड आपको अमेजोन पे मिल जाएगा और 9,000 रुपीज़ के अराउंड आपको फ्लिपकार्ट पे मिल जाएगा। दोनों ही जगह सेल चल रहा है, लिंक हम वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। बाकी Samsung Galaxy Watch 4 के रिगार्डिंग आपका कोई भी डाउट हो, क्वेरी हो, आप कॉमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।